नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल में। अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। दोस्तों, शास्त्र में छिपकली को एक बेहद ही खास जीव माना गया है। शास्त्रों में छिपकली को देखना और उससे जुड़ी कई गतिविधियों के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई है, जिसकी जानकारी अगर आपको मालूम होती है तो आप अपने जीवन में हर बुलंदी को पा सकते हैं। शास्त्रों के विख्यात शकुन शास्त्र के अनुसार छिपकली का किसी खास समय पर दिखना, ज़मीन पर दिखना, शरीर पर गिरना, भविष्य में घटने वाली शुभ और अशुभ घटनाओं की ओर इशारा करता है। इसके अलावा छिपकली का शरीर पर किसी खास अंग पर गिरना भी भविष्य में शुभ और अशुभ घटनाओं को दर्शाता है। ये चीज़ आपने बहुत बार सुनी होगी कि दिवाली के दिन अगर छिपकली दिख जाए तो उसे माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि जिस दिन छिपकली आपके ऊपर गिर जाए तो घर में वर्षों तक के लिए सुख समृद्धि आती है। लेकिन शायद आप नहीं जानते होंगे कि छिपकली के एक प्रयोग के माध्यम से हम अनेक लाभ पा सकते हैं। इससे संबंधित एक बहुत ही बढ़िया उपाय हम आपको बताने वाले हैं। तो आइए जानते हैं ऐसा कौन सा काम है जिसको करने से हम अपनी किस्मत बदल सकते हैं और साथ ही अपने जीवन में तरक्की को पा सकते हैं और जिससे हमारे जीवन के तरक्की के मार्ग खुल जाए। दोस्तों, जब भी आपको घर में छिपकली दिखाई देती है तो तुरंत भगवान की मूर्ति के पास रखा सिंदूर और चावल लाए और उसे दूर से ही छिपकली के ऊपर छिड़कते हुए जो कोई भी अपनी इच्छा है उसे मन ही मन बोलिए और ये कामना करें कि आपकी मुराद पूरी हो जाए। शास्त्रों में छिपकली को एक पूजनीय प्राणी माना गया है। इससे पूजन अर्चन से धन से संबंधित सभी परेशानियां दूर हो जाती है और आपके जीवन में कभी भी कोई भी कष्ट नहीं रहता है। लेकिन दोस्तों, छिपकली आपको किसी भी समय दिख सकती है। इस उपाय को सिर्फ और सिर्फ शाम के वक्त या फिर पूजा करते समय छिपकली दिखने पर ही करना चाहिए। छिपकली एक ऐसा जीव है जो देखते ही लोगों को घिन आती है।
इससे डर के या इससे भाग के आप अपना ही नुकसान करते हैं, क्योंकि दोस्तों इसे लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है और इसकी पूजा करने से शुभ संकेत मिलते हैं। लेकिन जब कभी आप दीपावली की सफाई या घर की सफाई कर रहे होते हैं और आपके सामने मरी हुई छिपकली आ जाए तो ये एक अशुभ संकेत माना जाता है। तो आपको ध्यान रखना चाहिए कि आपके हाथों से सफाई करते हुए छिपकली या फिर उसका कोई भी बच्चा मर जाए तो उसका तुरंत संस्कार कर दे, यानी कि ज़मीन में गड्ढा खोदकर उसके अंदर छिपकली को दबा दे। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी जी आपसे नाराज़ नहीं होंगी। नहीं तो दोस्तों आपके जीवन में ऐसे कष्ट आने लग जाते हैं जिसकी आप कभी कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। अब हम आपको छिपकली दिखने पर कौन से शुभ और अशुभ संकेत दिखाई देते हैं इसके बारे में जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, अगर आप खाना खा रहे हैं और आपको किसी छिपकली की आवाज़ सुनाई देती है तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। ये आपको जीवन में अचानक धन प्राप्ति का संकेत देता है। कोई शुभ समाचार मिलने का या फिर कोई शुभ फल मिलने का संकेत हो सकता है। अगर आपको सपने में मरी हुई छिपकली दिखाई देती है तो इसका मतलब है आपके ऊपर कोई बड़ा कष्ट आने वाला है या फिर आपको अपने जीवन में कुछ ऐसी खबर मिलने वाली है जिसका आपको पहले कोई अंदाज़ा ना हो। यदि आपको नए घर में या गृह प्रवेश के दौरान छिपकली दिखती है तो ये किसी पूर्वज या पितर के आगमन का संकेत होता है। ऐसा माना जाता है कि पितर छिपकली के रूप में दिखाई देते हैं और अपना आशीर्वाद देने आते हैं। स्त्री के शरीर के बाएं भाग पर और पुरुष के दाहिनी तरफ छिपकली का गिरना बहुत ही शुभ संकेत देता है। तो दोस्तों, आज की हमारी जानकारी यहीं पर समाप्त होती है। ऐसे ही नए नए वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।